Welcome back to Coostich channel. गाय या भैंस के बछड़ा देने के बाद दूसरे तीसरे दिन का जो दूध होता है काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होता है और कई बीमारियों से छुटकारा दिलाता है। इस दूध से हम कई तरीके की स्वीट्स बना सकते हैं। आज मैं इस दूध से बोड़ी बनाना शेयर कर रही हूँ, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी और हेल्दी होती है। हिमाचल में इसे बोड़ी बोलते हैं। आपके यहाँ क्या बोलते हैं मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। ये मेरे पास डेढ़ लीटर दूध है। इसे दूध को हमें कढ़ाई में फुल आंच पर पकाने के लिए डाल देना है। गाय का दूध पीले रंग का होता है, ये भैंस का दूध है इसलिए सफ़ेद रंग का है। अब इस दूध को हमें बीच में चलाते रहना है ताकि ये नीचे ना लगे। थोड़ी देर बाद आप देखोगे ये दूध जो है अपने आप ही फटने लगता है। इस दूध में ना हमें विनेगर ना ही नींबू डालने की ज़रूरत होती है। अब इस फटे हुए दूध में जो पानी निकला है, इसी दूध के अंदर पानी को पकाना है। अगर हम इस पानी को निकाल देंगे तो इसका टेस्ट जो है बिल्कुल भी अच्छा नहीं आता है। अब इसे फुल आंच पर 30 से 35 मिनट तक पकाना है ताकि जो ये सारा पानी अच्छी तरह से इसके अंदर पक जाए। 30 से 35 मिनट बाद आप देखोगे पानी अच्छी तरह से पक चुका है। अब इसे थोड़ी देर और पकाना है। आप इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी डाल दें। मैं चार चम्मच डाल रही हूँ, आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। इसके अंदर आप गुड़ या शक्कर भी डाल सकते हैं, उससे भी ये बोड़ी जो है बहुत ही टेस्टी बनती है। चीनी डालने के बाद ये थोड़ा लिक्विडी फॉर्म में आ जाता है, इसलिए इसे हमें थोड़ी देर और पकाना है। देखिए बोड़ी बनकर तैयार हो गई है। इस बोड़ी को मेरे दादी जी हमें बचपन में बनाकर खिलाया करते थे और बहुत ही टेस्टी बनती थी। अगर आपको भी ये कहीं दूध मिल जाए तो आप इसे ज़रूर बनाकर खाएं। खाने में बहुत ही टेस्टी और हेल्दी होती है। बोड़ी की रेसिपी बनाने की वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। लाइक करें, शेयर करें। जो मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। Thank you.